ठंड इतनी थी कि घर से बाहर निकलना मुश्किल हो जा रहा था और बच्चे स्कूल जाने से डर रहे थे लेकिन उनके डर की वज़ा सिर्फ ठंड नहीं थी वो बच्चे क्लास टीचर सीमा मैडम के खौफ में थे एक दिन पहले स्कूल में कुछ ये हुआ था सभी ने होमवक किया की नहीं हाँ मैडम किया है ठीक है मैं एक एक करके चेक करूँगी और गलती होने पर मैं सजा दूँगी ये सीमा मैडम की दूसरी कलास थी सीमा मैडम ने एक दिन पहले ही स्कूल में नया नया जोइन किया था सभी बच्चों ने सोचा था कि सीमा मैडम ब लोगों को सजा मिलेगी। लेकिन क्यों मैडम। क्यों कि होमवक में गलती है। तुम चारों यहां लाइन लगा कर खड़े हो जाओ। चारों लाइन में खड़े हो गए। उन्होंने सोचा कि सीमा मैडम जाद से के अंदर बरफ जाने से चारों के चारों जोर जोर से चिलाने लगे आह आह बहुत थंडा है आह मैडम मैडम बरफ निकाल लीजे मैडम हमसे और गलती नहीं होगी आह आह लेकिन सीमा मैडम ने हसते वे कहा बरफ तो मैं नहीं निकालूंगी और कोई नहीं निकालेगा ये सज याद रहनी चाहिए तब जाकर तुम लोग सुधरोगे और हाँ ये बात अगर घर पर किसी को बताई तो और जादा सजा मिलेगी सारे बच्चे बहुत डर गए राजू चुटकी मूती और मीना चारो ठंड से कामते हुए अपनी अपनी जगह पर बैठ गए क्लास खत्म होने के बाद सीमा मैडम बाहर चली गए तब बाकी बच्चों ने चारों के स्वेटर से बरफ निकाल दिया उनको थोड़ी सी राहत मिली लेकिन तभी सीमा मैडम वापस आ गए किसने निकाला बरफ? किसने किया? किसी ने उत्तर नहीं दिया मेरे मना करने के बावचूत तुम लोगों ने स्वेटर से बरफ निकाला? तुम सब सजा के ही लाइक हो, सब को सजा मिलेगी ये बूल कर सीमा मैडम ने सभी के स्वेटर में बरफ खुसा दिया और शाम तक घर लोटते-लोटते सभी को जुखाम हो गया राजू की मा सुनीता कहने लगी क्या हो गया बिटा, सुबह तक तो तु ठीक था, अचानक से जुखाम कैसे हो गया तुझे राजू सब कुछ सच-सच बताने जाही रहा था, लेकिन तभी उसे सीमा मैडम की बात यादा गई और हाँ, ये बात अगर घर पर किसी को बताई तो और जादा सजा मिलेगी ये सोचकर राजू डर गया और उसने अपनी मा से कहा मा, वो बाहर बहुत ठंड है ना, उपर से बरबारी भी हो रही है, इसलिए ठंड लग गई है, मैं कल स्कूल नहीं जाऊंगा नहीं जाएगा, लेकिन क्यों बेटा, थोड़ा सा जुखामी तो है नहीं मा, जुखाम ठीक होने के बाद ही स्कूल जाऊंगा नहीं बेटा, एक्जाम सर पर है, अभी स्कूल जाना ही होगा सुनीता ने राजू की बात नहीं मानी, उसने सोचा कि राजू छोटा है, इसलिए बहाना बना रहा है अगले दिन राजू स्कूल गया, बाकी बच्चे भी स्कूल आ गए, वो सभी सीमा मैडम के खौफ मे थे आज भी सीमा मैडम आएंगी, और हमसे कुछ ना कुछ करवाएंगी मुझे तो बहुत डर लग रहा है, पता नहीं आज क्या होगा कुछ दिर बाद सीमा मैडम क्लास के अंदर आई और कहा बच्चो, आज पढ़ाने का मूड नहीं है, आज मैं आराम करूँगी राजू चुटकी यहाँ आओ, और मेरे पैर दबा दो सीमा मैडम कुर्सी पर बैट गई, राजू और चुटकी पैर दबाने लग गए अरे अच्छे से दबाओ, ताकत नहीं है क्या मुझे जोर की भूक लगी है, तुम लोग टिफिन लाए हो ना, हाँ मैडम लाए है हाँ तो एक एक करके मेरे सामने टिफिन ले आओ, जिसका खाना मुझे अच्छा नहीं लगेगा, उसे सजा मिलेगी ये सुनकर डर के मारे सभी बच्चों के हाथ पैर ठंडे पढ़ गए, बच्चों ने अपना-पना टिफिन लेकर लाइन बना लिया लाइन में सबसे आगे टीना थी, उसने सीमा मैडम को टिफिन खोल कर दिया उसमें पूरी सबजी और गाजर का हलवा था, अरे वा, पूरी सबजी और गाजर का हलवा, बहुत बढ़िया, खा कर देखती हूँ सीमा मैडम ने पूरी सबजी और गाजर का हलवा खाया और फिर उंगलियां चाटने लग गए बहुत स्वादिश था खाना टीना तुम बैठ सकती हो उफ आज तो बाल-बाल बच गई उसके बाद मीना टिफिन लेकर आई उसकी माने पोहा बना कर दिआ था टिफिन खोलते ही सीमा मैडम ने मू बना लिया अरे चीचीची, सारा मूट खराब कर दिया पोहा कौण खाता है यार? पोहा क्यों लाई है? मीना डर-डर कर बोलने लगी मुझे, मुझे पोहा पसंद है मैडम इसलिए माने बना कर दिया है पोहा कितना सूखा होता है पोहा नदी में फेक दो तो नदी का पानी ही सूख जाएगा मीना मन ही मन सोचने लगी हाई आज तो मर गई मैडम को पोहा पसंद नहीं है मीना तुने मेरा मूट खराब किया है मैं तुझे सजा दूगी मीना ने तुरंट रोते हुए सीमा मैडम के पैर पकर लिये मुझे बाफ कर दीजे मैडम मुझसे गलती हो गई कल से मैं पूरी हलवा ही लाओगी लेकिन सीमा मैडम को तो सजा दे कर मज़ा आता था उन्होंने मीना को बाहर भेजा और बाहर से एक बरफ का बड़ा सा टुकड़ा लाने के लिए कहा मीना ने वही किया वो अपने हाथों से एक बड़ा सा बरफ का टुकड़ा उठा कर अंदर ले आई उसने सोचा यही उसकी पनिश्मेंट थी लेकिन सीमा मैडम इतनी आसानी से छोड़ने वाली थोड़ी थी उन्होंने कहा मीना अब अपना जूता उतार और उस बरफ के टुकड़े पर खड़ी हो जा क्या? मैडम, मैडम प्लीज माफ कर दीजे न मुझे मुझसे गलती हो गई, प्लीज मैडम लेकिन सीमा मैडम पर रोने धोने का असर नहीं होता था उन्होंने मीना को नंगे पैर उस बरफ के टुकड़े पर ख़ड़ा करके ही दम लिया और उसके बाद एक के बाद एक बच्चों की टिफिन खोलती गए और एक के बाद एक बच्चों को सजा मिलती गई अंत में सीमा मैडम ने चुटकी और राजु का खाना भी खाया लेकिन खाना पसंद ना आने पर उन्होंने उन दोरों को भी बरफ के टुकड़े पर नंगे पैर खड़ा कर दिया और फिर डंडे से सभी को मारने लगी गंदा खाना लाते है उसकूल में तुम्हें शरम नहीं आती इतनी ठंड में नंगे पैर बरफ पर खड़ा होना ही बहुत बड़ी बात है उपर से उन्हें मार भी पढ़ रही थी बेचारे बच्चे ये कैसे सह पाते मीना बेहोश हो गई और गिर पड़ी उसे घर भेज दिया गया उसके माता पिता ने भी सोचा कि जादा ठंड की वज़ा से हुआ ऐसा लेकिन मीना भी अपनी माता पिता से सच कहने में डर रही थी वो भी सच नहीं बोल पाई इसलिए सीमा मैडम को और जादा छूट मिल गई वो हर रोज बच्चों पर अत्याचार करने लगी कभी वो बच्चों पर ठंडा पानी चुड़कने लगी तो कभी ठंड में क्लास का पंखा चलाने लगी इससे सभी बच्चे परिशान हो गए एक महिना ऐसे ही बीद गया स्कूल प्रिंसिपल को कुछ भी पता नहीं चला और एक महिने से ये सब सहते सहते बच्चे परिशान हो गए हमें कुछ करना होगा ये सब कब तक चलता रहेगा लेकिन हम क्या करेंगे राजू मैडम बहुत शातिर है हम बाहर कुछ भी बोलेंगे तो कौन हम पर यकीन करेगा हाँ ममी पापा सोचेंगे कि हम स्कूल ना जाने का बहाना बना रहे हैं हाँ ये सही कहा हमें दिमाग लगाना होगा राजू घर चला गया और उसी दिम विदेश से उसके चाचा लोटा उन्होंने राजू को एक पैन दिया ये क्या चाचा आप विदेश से मेरे लिए केवल एक पैन लाए हो हाँ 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 ये ऐसा वैसा पैन नहीं है राजू बेटा ये देख इसमें कैमरा है लिखने के साथ साथ सब कुछ इसमें रिकॉर्ड भी होगा ये सुनते ही राजू की दिमाग की घंटी बचने लगी अगले दिन वो पैन लेकर सुझू चला दिया और अपनी जेब में पैन को रख दिया पैन का उपरी हिस्सा बाहर निकला हुआ था और उसे हिस्से में कैमरा लगा हुआ था आज भी रोज की तरह सीमा मैडम सबको डाटने मारने लगी और अंत में वो रोज की तरह सबको सजा देने पर उतर आई उन्होंने आज तो हदी पार कर दिया उन्होंने सभी बच्चों को बाहर बरफ में निकाल दिया और बरफ पर सुला दिया कुछ देर बाद क्लास में लोटने के बाद सभी बच्चे खासने चीखने लगे और दस वारों बच्चे बेहोश हो गए प्रिंसिपल दौड कर आए और उन्हें अस्पताल में भरती किया गया सभी बच्चों के पैरंट्स अस्पताल चले आए लेकिन यह सब हुआ कैसे? हाँ हाँ, सभी एक साथ बिमार कैसे पड़ गए सीमा मेडम पासी में खड़े होकर हस रही थी तँभी राजु ने कहा ये सब सीमा मेडम की वज़े से हुआ है क्या? मेरी वज़े से? क्या बोल रहे हो तुम राजु? मैं तुम लोगों से कितना प्यार करती हूँ जोट, सब कुछ जोट, ये देखिए राजु ने पैन निकाला और उसे फोन से कनेक्ट करके सभी को सब कुछ दिखाया सीमा मैडम की हालत खराब हो गई इतनी ठंड में भी वो पसीने-पसीने होने लगी और पैरेंट्स सीमा मैडम पर बहुत गुस्सा हो गए उन्हें उल्टा सीधा कहने के बाद पुलिस को बुलाए गया और उन्हें जेल में भेज दिया गया डॉक्टर ने सीमा का चेक अप करने के बाद कहा कि उन्हें एक मैंटल डिसॉर्डर है बच्चों पर टॉर्चर करके उन्हें सुकून मिलता है कोर्ट ने उन्हें 20 साल की सजा दि और ये भी घोशित कर दिया कि 20 साल बाद भी उन्हें कभी भी कोई भी स्कूल नौकरी नहीं दे सकता ऐसे ही राजू की होश्यारी से बहुत सारे बच्चों की जान बच गई और सीमा जेल में सरने लगी अदिती नौवी क्लास में पढ़ती थी, वो काफी मोटी थी, उसे मूली के पराठे बहुत पसंद थे मूली के पराठे खाखा कर वो और भी जादा मोटी हो गई थी उसके मूली के पराठे खाने की आदत से सब परिशान थे अदिती बेटा जल्दी से नाश्टा कर लो स्कूल की बस आती ही होगी मा आपने नाश्टे में क्या बना है आज तो मैंने आलू के पराठे बना है मा आपको पता है ना कि मुझे मूली के पराठे कितने पसंद है आप मूली के पराठे क्यों नहीं बनाती मैं स्कूल तब ही जाओंगी जब मुझे मूली के पराठे खाने को मिलेंगे अधिती बेटा अभी तो गर्मियों का मौसम है मूली का सीजन तो ठंड में आता है ठंड का मौसम आने दे तुझे मूली के पराठे बना कर खिलाओंगी प्रॉमिस? प्रॉमिस बेटा अधिती उस दिन आलू के पराठे खा कर और वही लंच में लेकर स्कूल चरी जाती है लेकिन उस दिन से वो ठंड के आने का इंतजार करने लगती है अधिती जल्दी से अक्टूबर के खत्म होने का इंतजार करने लगती है नवंबर से ठंड शुरू हो जाएगी तब बाजार में मूली आ जाएगी और मम्मी मुझे मूली के पराठे बना कर खिलाएगी अधिती दिन गिन रही थी कुछ दिनों के बाद अक्टूबर का महीना खत्म हो गया और नवंबर का महीना शुरू हो गया था अधिती एक दिन स्कूल बस से घर लोट रही थी तभी उसने घर के पास देखा सबसी वाले भाया, मूली कैसे दिये? इतना महंगा? बहन जी, सीजन का नया मूली है, अभी अभी बाजार में आया है, महंगा तो होगा ही भाया, पचास रुपे किलो लगा दो नहीं हो पाएगा बहन जी, इतनी तो हमारी खरीद भी नहीं है सबसी वाला जाने लगता है, अदिती जित करने लगती है मा आपने कहा था कि ठंड के मॉजब में आप मूली के पराठे बना कर दोगी आपने मूली क्यों नहीं खरीदी? प्रीती को मूली खरीदने पड़ती है, वो सबसी वाले को रोकती है सबसी वाला एक किलो मूली प्रीती को देता है, ये लो आपके साथ रुपए मूली देखकर अदिती बहुत खुश हो जाती है, उसरा डिनर में प्रीती मूली के पराठे बनाती है अदिती ने चार मूली के पराठे खा लिए मा मुझे एक और पराठा चाहिए अदिती बेटा तुने चार पराठे पहले ही खा लिए, जरा अपने वजन की ओर भी देख कितना जादा है, इतने पराठे खाईगी तो और मोटी हो जाएगी ठीक है मा, अभी मत दो, लेकिन कल सुबह नाश्टे में मुझे मूली के पराठे ही चाहिए, मैं तभी स्कूल जाओंगी ठीक है अदिती, कल सुबह तुझे मूली के पराठे ही दोंगी दूसरे दिन भी प्रिती अदिती को नाश्टे में मूली के पराठे बना कर देती है अदिती नाश्टे में भी मूली के चार पराठे खा जाती है अदिती तुने रात में भी मूली के चार पराठे खाये थे और अभी नाश्टे में भी बेटा इतना जादा खाएगी तो और मोटी हो जाएगी मा मैं मूली के पराठे देखकर खुद को नहीं रोप सकती मूली के पराठे खाकर अधिती स्कूल चली जाती है लेकिन वहाँ स्कूल में क्लास टीचर उसे ब्लैक बोर्ड के पास बुला कर कहती है कि वो बच्चों को गड़ित का सवाल हल करके दिखाए अधिती ब्लैक बोर्ड पर गड़ित का सवाल हल करी रही थी कि उसने बहुत गंदी गैस छोड़ दी मूली के पराठे खाने के कारण उसके गैस से बहुत गंदी बदबुआ रही थी क्लास के सभी बच्चे अपने अपनी नाग बंद करके क्लासरूम छोड़ कर बाहर आ गए क्लास में हंगामा बज़ गया अधिती ये सब क्या है? क्या तुम स्कूल आने से पहले फ्रेश नहीं होती? होती हो ना मैडम वो क्या है कि कल रात मैंने मूली के पराठे खाये थे और आज सुबह भी मूली के पराठे खाये क्या? कल रात भी और आज सुबह भी? हाँ मुझे मूली के पराठे बहुत पसंद है लेकिन तुम्हारी पसंद का नुकसान हम सब को भरना पढ़ रहा है बनवा कर तुने खा लिए अधिती के पिता जी वहीं सोफे पर बैठे थे और अपने लैपटॉप पर आफिस का काम कर रहे थे उन्होंने अधिती से कहा क्या बात है अधिती तुम्हें मूली के पराठे खाने हैं क्या हाँ पापा ठीक है शेकर इसने कल ही तो मूली के पराठे खाए है और आज सुबह नाष्टे में भी मूली खाकर स्कूल गई थी आप भी ना इसकी हर जिद मान लेते हैं रोज रोज मूली के पराठे कौन खाता है खाने दो ना परिती प्रीती ने ना चाहते हुए भी डिनर में मूली के पराठे बनाए और अधिती ने जम कर मूली के पराठे खाए अब तो अधिती रोज रोज प्रीती से मूली के पराठे बनाने के लिए कहती प्रीती अधिती के लिए मूली के पराठे रोज बना दिया करो अधिती को अब रोज मूली के पराठे खाने के लिए मिलते जिसे खाखा कर वो और जादा मोटी हो गई थी और स्कूल में रोज गंदी गैस छोड़ती थी स्कूल के बच्चे और टीचर सभी उसकी सादत से परिशान हो गए थे इसी तरह नवंबर का महिना बीद क्या और दिसंबर भी आ गया अब तो ठंड और बढ़ गई थी ऐसे में अदिती का मुले के पराठे खाना और भी बढ़ गया प्रीती मुली के पराठे बना कर और रोज रोज खा कर परिशान हो चुकी थी एक बार की बात है अदिती के स्कूल में वार्शिक समारो होने वाला था अदिती ने घरा कर शेखर को ये बात बताई पिताजी स्कूल में वार्षिक समारो होने वाला है जिसमें सभी बच्चे भाग लेंगे मैं भी एक डांस प्रोग्राम में भाग लूगी हाँ अदिती बेटा, तुम वार्षिक कारिक्रम में जरूर भाग लेना और वो पहले से भी जादा खाना खाने लगी, अब वो पहले से जादा मूली के पराठे खाती ओहो मैं तो मूली खरीद खरीद कर ठक गई हूँ, कहीं देश में मूली का अकाल ना पड़ जाए ऐसा बड़ बड़ाते हुवे प्रीती सबजी वाले को रोकती है, सबजी वाले भाया, रुकना जरा बोलिये बहन जी, क्या दूँ, मेथी का साग, बथवा का साग, ताजे-ताजे बैंगन या गाजर अरे ये सब छोड़ो, मुझे एक किलो मूली दे दो रोज-रोज मूली के पराठे खाती हो बहन जी, कभी कोई और सबजी भी खा कर देखो, ठंड का मौसम है, इतनी सारी हरी पत्तेदार सबजिया है, सब अभी खेच से तोड़ कर लाया हूँ प्रीती ठंडी सास भरते उवे कहती है, हमारे घर में तो सिर्फ मूली के पराठे ही खाये जाते हैं, आप मुझे मूली दे दो फिर एक किलो मूली में क्या होगा, आप दो किलो मूली ले लो, क्योंकि कल मैं सबजी लेकर नहीं आउंगा सबजी वाला प्रीती को दो किलो मूली दे देता है प्रीती मूली के पराठे बनाती है इधर अधिती का वार्षिक कारिक्रम नस्दीक आ गया था मा कल हमारे स्कूल में वार्षिक कारिक्रम है आपको और पापा को स्कूल आना है ये रहा पास ठीक 11 बजे आप दोनों स्कूल आ जाना ठीक है अदिती बेटा मैं और तेरे पापा स्कूल आ जाएगे मा कल नाश्टे में मूली के पराठे बना देना और मुझे लंच में भी चार मूली के पराठे दे देना ठीक है दूसरे दिन अदिती नाश्टे में चार मूली के पराठे खा लेती है और लंच में भी चार मूली के पराठे ले कर जाती है 11 बजने से पहले कारिकरम खत्मोंने में पता नहीं कितना वक्त लग जाएगा मैं लंच अभी ही कर लेती हूँ और अदिती ने लंच में मिले मूली के पराठे खा लिए अदिती को इस बात का अंदाजा नहीं था कि इतना जादा मूली के पराठे खाना उसके लिए कितना मुश्किल हो जाएगा जब 11 बजे कारिकरम शुरू हुआ तब अदिती अपने क्लास के बच्चों के साथ एक डांस परफॉर्म कर रहे थी लेकिन उसी बीच मूली के पराठों ने अपना असर दिखाना शुरू किया और अदिती गैस छोड़ने लगी गैस की बद्बु इतनी गंदी थी कि स्टेज पर नाच रहे दूसरे बच्चे स्टेज छोड़कर भागने लगे सारे बच्चे स्टेज छोड़कर भाग गए और अदिती अकेली रह गई इस तरह उसका डांस शो पूरा नहीं हो पाया कारिक्रम में मौजूद स्कूल के प्रिंसिपल, टीचर, स्कूली बच्चों के अपिभावक भी गैस की इदगंदी बद्भू से अपनी अपनी कुर्सी छोड़कर भाग गए सभी एक दूसरे के साथ कानफुसी कर रहे थे कारिक्रम में आए अदिती के मादा पिता को काफी शर्मिंद की महसूस हुई अदिती रोते हुए उनके पास आई मा देखो ना सभी लोग कारिक्रम चोड़कर भाग गए और सब मेरे बारे में पूछ रहे है अदिती बेटा मैंने तो तुमें पहले ही कहा था कि इतना जादा मूली के पराठे खाना ठीक नहीं है ये सब उसी का नतीज़ा है मूली के पराठे खाखा कर तुम और भी मोटी हो गई हो और आज तो जो हुआ तुमने देखी लिया सौरी बबी मैं आज के बाद मूली के पराठे नहीं खाऊगी चलो देर आए लेकिन दुरस्त आए